कोरोना की दूसरी लहर थमने के बाद अब जनजीवन सामान्य हो रहा है। ऐसे में लॉकडाउन में छूट मिलने के बाद Automobile Sector में भी तेजी देखने को मिल रही है, जिसके चलते ही पिछले साल के जून के मुकाबले इस जून में जयपुर में अधिक वाहनों की बिक्री हुई है।
कोरोना की दूसरी लहर का पूरे देश के साथ ही प्रदेश में भी व्यापक असर देखने को मिला था। कोरोना के कहर के कारण ही प्रदेश में एक बार फिर लॉकडाउन भी लगाया गया था, जिसके चलते प्रदेश में व्यावसायिक गतिविधियों पर भी ब्रेक सा लग गया था। लेकिन अब कोरोना की दूसरी लहर थमने के बाद आम जनजीवन के साथ ही व्यावसायिक गतिविधियां भी सामान्य हो रही हैं और इसका खास असर Automobile Sector पर भी देखने को मिल रहा है, जिसके चलते जयपुर में जून महीने में हुई वाहनों की बिक्री Automobile Sector के लिए सुखद संकेत लेकर आई है। इस साल जून के महीने में जयपुर में 8,367 वाहनों की बिक्री हुई, जो पिछले साल की जून में हुई वाहनों की बिक्री से 1,184 वाहन अधिक है।
देखिए, पिछले जो जून में वाहनों की बिक्री हुई है उसकी तुलना में इस जून में वाहनों की बिक्री लगभग 1000 ज़्यादा वाहन इस जून में बिके। जून जून का हम कंपैरिजन करें और मोटरसाइकिल और जो स्कूटर्स की जो स्कूटीज़ वगैरह की बिक्री है वो ज़्यादा बढ़ी है और फोर व्हील के जो दूसरी हैं उसकी संख्या में भी इजाफा हुआ है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं हुआ। लेकिन कुल मिला के संकेत ऐसे हैं कि पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष वाहनों की बिक्री अच्छी हो रही है और होने की संभावना।
दरअसल कोरोना के कारण बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने सार्वजनिक परिवहन सेवा से दूरी बना ली है। इस कारण भी वाहनों की बिक्री का आंकड़ा बढ़ रहा है।
हाँ, ऐसा लग रहा है। अब तक के जो आंकड़े हैं वो ऐसे संकेत दे रहे हैं कि अब वाहनों की बिक्री बढ़नी चाहिए। जैसे कि हमारे पास डेटा आ रहा है डीलर्स के माध्यम से, जो ऑनलाइन डेटा हमारे पास आता है उसको देखने के बाद हम ये कह सकते हैं कि संख्या बढ़ने का रुझान जो है वो बढ़ने की ओर है।
चलिए आपको इत्मीनान से बताते हैं कि पिछले साल जून और इस साल के जून के महीने में कितने वाहन बिके हैं। दरअसल जून 2020 में कृषि संबंधित कार्यों के लिए 243 ट्रैक्टर बिके थे। वहीं जून 2021 में 236 ट्रैक्टर्स की बिक्री हुई है। जहां जून 2020 में निर्माण कार्यों से जुड़े सिर्फ एक वाहन की बिक्री हुई थी, वहीं जून 2021 में ऐसे 11 वाहन बिके हैं। जून 2020 में 4,892 दोपहिया वाहन बिके थे, जबकि जून 2021 में 5,762 दोपहिया वाहन बिके हैं। जून 2020 में साइड कार वाले दोपहिया वाहन 14 बिके थे, वहीं जून 2021 में ऐसे 15 वाहन बिके हैं। जहां जून 2020 में 9 मोपेड बिके थे, वहीं जून 2021 में 19 मोपेड बिके हैं। और तो और जहां जून 2020 में जयपुर में 2013 car बिकी थी, वहीं जून 2021 में जयपुर में 2282 कारों की बिक्री हुई है। बहरहाल जयपुर में बढ़ रही वाहनों की बिक्री Automobile Sector के लिए एक सुखद संकेत है, जो बताता है कि फेस्टिव सीजन में हालात ठीक रहे तो वाहनों की बिक्री रिकॉर्ड स्तर पर भी पहुंच सकती है। Shivendra Singh Parmar, First India News, Jaipur.